अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, welcome to Kanwal's kitchen. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे, मज़े में होंगे। आज मैं आपके साथ जो recipe शेयर कर रही हूँ वो है chocolate biscuit. Bakery style के जो बिस्किट होते हैं, chocolate biscuit, वो बनाने जा रहे हैं हम। ये बच्चों को बहुत पसंद होता है, बल्कि सबके फेवरेट होते हैं ये, और बहुत आसानी से बन जाते हैं। इसकी recipe बहुत आसान है और स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले आप मेरा चैनल जो है सब्सक्राइब कर लें, मेरी वीडियो को लाइक किया करें, शेयर करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो आपको आसानी से मिल सके। आए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए जिस चीज़ की ज़रूरत है, ये मैंने मैदा ले लिया है डेढ़ कप, चीनी ले ली है हाफ कप पिसी चीनी, बटर ले लिया है मैंने सिक्स टेबल स्पून भर के, वैनिला एसेंस ले लिया है वन टेबल स्पून, खुश्क मिल्क पाउडर है, पाउडर मिल्क है ये टू टेबल स्पून, एग योक है एक, और टू टेबल स्पून मैंने cocoa powder ले लिया है, मतलब chocolate पाउडर। अगर कम पड़ेगा तो हम और वन वन टेबल स्पून और डाल लेंगे, वरना ये टू टेबल स्पून लेना है। चलें अब इसका प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। इसमें सबसे पहले हमने डाल लेना है बटर। रूम टेम्परेचर होना चाहिए, और इसको अच्छे से बीट कर लेंगे ताकि ये फ्लफी हो जाए बिल्कुल। पाँच से सात मिनट तक हम इसको इसी तरह से मिक्स करेंगे अच्छे से, ताकि ये बिल्कुल फ्लफी हो जाए। ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे पिसी हुई चीनी और फिर इसको अच्छे से बीट करेंगे। तब एक इसको बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर देना है। इसको भी हम पाँच मिनट तक बिल्कुल अच्छे से मिक्स करेंगे।
ये देखें, ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे मिल्क पाउडर, वैनिला एसेंस। अच्छा, इसमें मिल्क पाउडर ज़रूर डालिएगा, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है और बहुत ज़्यादा क्रिस्पी से बिस्किट बनते हैं खस्ता से। आप ज़रूर इसमें मिल्क पाउडर ऐड करिएगा। इसको से अच्छे से मिला देंगे। अब इसमें डालेंगे हम एग योक, अंडे की जर्दी। सारा गिर गया। ये मिक्स करने के बाद इसमें हम अब ऐड करेंगे मैदा और इसमें हम डाल देंगे cocoa powder और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखें, अब ये बिस्किट का मिक्सचर बिल्कुल तैयार है। अब आप इसको किसी भी शेप में बना सकते हैं, पाइपिंग बैग में डाल के भी बना सकते हैं। और ये मैं आपको ऐसी हाथ से बनाना सिखा रही हूँ। आप कोई सी भी डिज़ाइनिंग कर सकते हैं। इस तरह से गोल गोल करके इसको हम एक प्लेट में ग्रीस कर देंगे और उसमें हम रखेंगे। ये किसी तरह का भी डिज़ाइनिंग कर सकते हैं, आपकी मर्ज़ी, या इसको सादा रखना चाहें सादा रख देंगे, लेकिन हम बीच में थोड़ा सा प्रेस कर देंगे। इसी तरह सारे बिस्किट हम बना लेंगे।
ये मैंने पतीली गर्म करने रख दी थी ताकि ये प्री हीट हो जाए। इस पर फिर हम ये प्लेट रखेंगे और इसका ढक्कन बंद कर देंगे। और ये जो होल होता है इसमें फॉइल पेपर से इसको कवर कर देंगे और पंद्रह मिनट के लिए इसको छोड़ देंगे और फिर ये तैयार हो जाएंगे। ये देखें, ये मैंने फिफ्टी टू ट्वेंटी मिनट्स में फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट्स में निकाल लिए हैं बिस्किट, बेक हो गए थे। लेकिन अब इसे हमें बिल्कुल ठंडा करना है। फिर इसके बाद इसके ऊपर जो हम आइसिंग chocolate बनाएंगे वो लगाएंगे, लेकिन इससे पहले हमें आधे घंटे तकरीबन इसको ठंडा करने रखना है। ये बिल्कुल ठंडे हो जाने चाहिए, ज़रा सा भी गर्म होंगे तो हमारी आइसिंग पिघल जाएगी, इसलिए हमें इसको ठंडा करने रख देना है। ये बिस्किट बिल्कुल ठंडे हो चुके हैं। अब इसके लिए हम आइसिंग chocolate आइसिंग तैयार करेंगे। इसके लिए हमें चाहिए आइसिंग शुगर, तो टेबल स्पून ले लिया है। इसमें हम डालेंगे cocoa powder और इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके एक पानी डालेंगे, एक साथ नहीं डालना है। इसे हमें गाढ़ा सा एक मिक्सचर बनाना है। बेकरी के बिस्किट्स में यही आइसिंग लगती है, chocolate आइसिंग chocolate. अब हमें एक एक ड्रॉप इसमें बीच में लगा देना है और ठंडा करने रख देना है। ये हमने सब में लगा दिया है। अब इसको हम ठंडा करने रख देंगे। तकरीबन आधा घंटा लगेगा इसको ठंडा करने में। अब इसको हम रूम टेम्परेचर में ही ठंडा कर लेंगे। ये फ़ौरन ठंडा हो जाते ठंडे हो जाते हैं। ये आइसिंग जो होती है वो खुद ब खुद जो है वो बिल्कुल हार्ड सी हो जाएगी। इसको हम आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे।
ये हमारे बिस्किट बिल्कुल रेडी हो गए हैं, ड्राई हो गए हैं बिल्कुल, और बहुत अच्छे बने हैं खस्ता से। आप ज़रूर ट्राई करें, आपको ज़रूर पसंद आएंगे। और अगर वीडियो पसंद आई, recipe पसंद आए आपको, तो फीडबैक ज़रूर दिया करें, लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस किया करें ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो आपको आसानी से मिल सके। और अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।